आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे जून एग्ज़ाम 2022 जो स्टूडेंट्स देने वाले हैं उनके लिए ASSIGNMENT SUBMISSION कब से शुरू होगा और साथ में बात करेंगे कि ASSIGNMENT वो कब तक सबमिट कर पाएंगे या फिर सरल भाषा में कहें तो LAST DATE कब तक रहेगी आपके लिए ASSIGNMENT SUBMISSION की। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। Unacademy लेकर आया है SSC combat. आपको 6 मार्च 2022 को होने वाला SSC combat 12 बजे देना है। PC 2021 code का इस्तेमाल करके आप इसमें इनरोल हो सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलिए और उसमें जो लिंक दिया हुआ है SSC combat का, जो 6 मार्च 2022 को 12 बजे होने वाला है, उसमें PC 2021 code जो कि यहाँ पर लिखा भी हुआ है रेड इंक से, तो उसका इस्तेमाल करते हुए आप इनरोल हो जाइए। ये होगा 60 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 60 मिनट के अंदर और इसमें 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप जो है बांटी जा रही है। अगर एक रैंक से लेकर 3 रैंक आपके आ जाती है तो 100% स्कॉलरशिप दी जाएगी Unacademy के सब्सक्रिप्शन पर। अगर 4 से 10 रैंक आती है तो 75% स्कॉलरशिप दी जाएगी। अगर 11 से 50 रैंक आती है तो 50% स्कॉलरशिप दी जाएगी। अगर 51 से 500 के बीच में आती है तो 25% स्कॉलरशिप दी जाएगी और 501 से अगर 1000 के बीच में आती है तो 20% स्कॉलरशिप दी जाएगी Unacademy के सब्सक्रिप्शन पर। इसमें कौन किस किस सब्जेक्ट से पूछा जाएगा, रीजनिंग से पूछा जाएगा, इंग्लिश से पूछा जाएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस से पूछा जाएगा और करंट अफेयर से पूछा जाएगा। तो SSC combat होने वाला है 6 मार्च 2022 को 12 बजे होने वाला है। PC 2021 code की मदद से आप इसमें एनरोल हो जाइए। आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं या Unacademy का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो हमारे कोड PC 2021 का इस्तेमाल कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं और ये बात तो आप जानते ही हैं कि IGNOU में ASSIGNMENT SUBMISSION करना कंपलसरी होता है, यानी कि अगर आप किसी सब्जेक्ट का थ्योरी एग्जाम दे रहे हैं तो उसके साथ साथ उस सब्जेक्ट का आपको ASSIGNMENT भी सबमिट करना होता है। अगर आप उसका ASSIGNMENT सबमिट नहीं करते हैं या ASSIGNMENT आप में आप पास नहीं हो पाते हैं तो आपको आपके ग्रेड कार्ड में वो सब्जेक्ट कंप्लीट नहीं होता और इसकी वजह से आपकी डिग्री या सर्टिफिकेट जो भी आपको मिलने वाला है वो रुक जाता है। तो इसलिए ASSIGNMENT को सबमिट करना कंपलसरी होता है। अब जून एग्जाम 2022 जो होंगे, जो कि हो सकता है अगस्त सितंबर में कंडक्ट करवाए जाएं, तो उनके साथ आपको ASSIGNMENT भी सबमिट करने होंगे। तो अगर आपने ASSIGNMENT बनाना शुरू कर दिया, IGNOU की वेबसाइट पे असाइनमेंट्स अवेलेबल हैं। अगर किसी सब्जेक्ट का ASSIGNMENT लेटेस्ट अवेलेबल नहीं है तो जो भी ASSIGNMENT उसका आया था, मान लीजिए अब 6 महीने पहले जो ASSIGNMENT आया था, अगर रिसेंटली 1 महीने के अंदर कोई नया ASSIGNMENT उस सब्जेक्ट का नहीं आया तो 6 महीने पहले जो ASSIGNMENT आया था वही लेटेस्ट ASSIGNMENT होगा, तो उसको ही बना दीजिए। ठीक। तो अगर आप अपने ASSIGNMENT बनाना शुरू कर चुके हैं, ASSIGNMENT किस तरीके से बनाते हैं, क्या क्या उसमें करना होता है, तो ये सारी प्रक्रिया के ऊपर मैं अलग से काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ। अगर आप चाहते हैं तो उनको भी देख सकते हैं। आज की वीडियो में हम ASSIGNMENT SUBMISSION कब से शुरू होगा इसके ऊपर ही बात करेंगे। तो ASSIGNMENT SUBMISSION जो है वो नेक्स्ट वीक से आपके लिए शुरू हो जाएगा।
कुछ रीजनल सेंटर ऐसे हैं जिन्होंने पहले ही अपना ASSIGNMENT SUBMISSION की गाइडलाइन के लिए अलग से कॉलम बना दिया, जैसे कि दिल्ली रीजनल सेंटर 3, जिसके बारे में मैंने आपको बताया भी था। तो आपके जो ASSIGNMENT SUBMISSION की प्रक्रिया है वो ऑनलाइन होती है या ऑफलाइन होती है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में होती है। जो भी आपका प्रोसेस होगा वो रीजनल सेंटर जो है वो डिसाइड करता है, यानी कि रीजनल सेंटर आपका डिसाइड करेगा कि आपको ASSIGNMENT ईमेल के जरिए सबमिट करने हैं, आपको ASSIGNMENT गूगल फॉर्म के जरिए सबमिट करने हैं, या फिर आपको ASSIGNMENT स्टडी सेंटर जाकर सबमिट करना है या स्टडी सेंटर का किसी ईमेल आईडी पर सबमिट करना है। तो ये रीजनल सेंटर का काम होता है। और मार्च शुरू हो चुका है और आपके मार्च का जो नेक्स्ट वीक अब आने वाला है उसमें निश्चित तौर पर ये प्रक्रिया शुरू हो जाएगी और एक एक करके सभी रीजनल सेंटर जो हैं वो, कुछ रीजनल सेंटर पहले, कुछ रीजनल सेंटर बाद, लेकिन मार्च के सेकंड या थर्ड वीक में तक लगभग सभी रीजनल सेंटर जो है अपना अपना प्रक्रिया जो है बता देंगे, अपना अपना प्रोसेस बता देंगे कि वो किस तरीके से आपका ASSIGNMENT SUBMISSION जो है वो करेंगे, ऑफलाइन मोड में करेंगे या ऑनलाइन मोड में करेंगे, गूगल फॉर्म के जरिए करेंगे, जैसा भी करेंगे वो सेकंड या थर्ड वीक में आपका लगभग सभी रीजनल सेंटर ये बात आपको बता देंगे। जैसे जैसे जो जो रीजनल सेंटर अपनी ये प्रक्रिया बताता रहेगा, प्रोसेस बताता रहेगा, उसकी जानकारी मैं अपनी वीडियो में आपको देता रहूँगा। तो आपको अगर आप ASSIGNMENT बनाना शुरू कर चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, सेकंड वीक और थर्ड वीक से आप अपने असाइनमेंट्स को इग्नू के अंदर सबमिट कर पाएंगे, क्योंकि आपका जो रीजनल सेंटर है वो आपको बताना शुरू कर देंगे कि किस तरीके से आपको सबमिट करना है और उसके हिसाब से आप उसको फिर सबमिट कर पाएंगे। अब उसके बाद ज़्यादातर स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने अभी तक अपने असाइनमेंट्स को बनाना शुरू नहीं किया होगा। 90% स्टूडेंट ऐसे होंगे कम से कम कि जिन्होंने अभी तक ये शुरू नहीं किया है कि ASSIGNMENT को किस तरीके से बनाना है, कैसे बनाना है। तो निश्चित तौर पर अभी उनको टाइम लगने वाला है, अभी वो इतनी जल्दी ASSIGNMENT सबमिट नहीं करवाने वाले एक महीने के अंदर, 2 महीने के अंदर, क्योंकि सिर्फ एक ASSIGNMENT नहीं बनाना होता, 6-7 ASSIGNMENT बनाने होते हैं, सभी सब्जेक्ट के आपको ASSIGNMENT बनाने होते हैं। तो फिर इसके लिए बात आती है कि लास्ट डेट कब तक होगी, कि कब तक हम अपने लास्ट डेट कब है, कि कब तक हम अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर पाएंगे। तो वैसे इग्नू में अब आप जानते ही हैं, अगर आप पहले से इग्नू में पढ़ रहे हैं कि लास्ट डेट जो है लगातार एक्सटेंड होती रहती है, चाहे वो किसी भी चीज़ की हो। तो शुरुआत में आपको जो टाइम दिया जाएगा वो एक महीने का टाइम दिया जाएगा कि आप एक महीने के अंदर अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर लीजिए, यानी कि अप्रैल में आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर लीजिए। ये इग्नू की तरफ से कहा जाएगा जब एग्जाम फॉर्म रिलीज किया जाएगा उसके साथ ही कि एक महीने के अंदर आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर लीजिए अप्रैल के अंदर, यानी कि 30 अप्रैल शुरुआत में आपके लिए लास्ट डेट रहेगी। उसके बाद उसको फिर मई में एक्सटेंड किया जाएगा और फिर जून तक भी एक्सटेंड किया जा सकता है। तो कम से कम आप मान के चलिए कि जून तक आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर पाएंगे। अगर जून के बाद भी आगे ASSIGNMENT SUBMISSION की डेट एक्सटेंड हो जाए तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया है, लेकिन कम से कम आपको जून का जून तक का टाइम मिलेगा कि आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर पाएँ। तो अप्रैल, मई और जून, ये 3 महीने आपको समय मिलेगा कि आप उसके अंदर अपने असाइनमेंट्स को बनाएं और फिर उनको प्रिपेयर करके सबमिट कर दें। तो इतना टाइम जो है आपको मिलने वाला है। इसके अंदर ये इतना टाइम बहुत काफ़ी होता है आपके लिए। अगर आप असाइनमेंट अभी से ही बनाना शुरू कर दें और अपनी पूरी मेहनत करके असाइनमेंट बनाएं तो 3 महीने का टाइम आपके लिए बहुत ज़्यादा होता है असाइनमेंट्स को बनाने के लिए। पहले 3 साल 4 साल पहले 1 से 1.5 महीने के अंदर ही असाइनमेंट्स को बनाकर स्टूडेंट जो थे वो कंप्लीट कर देते थे, लेकिन अब 3 महीने तक का समय दिया जा रहा है तो ये आपके लिए काफ़ी है। इसके अंदर आप अपने असाइनमेंट्स को सबमिट कर दीजिए। उसके बाद जब एग्जाम फॉर्म आएगा तो एग्जाम फॉर्म को आप सबमिट कर देना और फिर आप जून एग्जाम जब भी होंगे तो उनको दे पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इस वीडियो में।